जय हिंद, वंदे मातरम। साथियों, आपके सीटेट परीक्षा में हिंदी पेडागॉजी यानी कि हिंदी शिक्षण विधि से काफ़ी अच्छे खासे प्रश्न बनते हैं, ठीक है। केवल हिंदी सब्जेक्ट में ही आपके पंद्रह क्वेश्चन आते हैं। इसके अलावा अन्य जितने भी सब्जेक्ट हैं उसमें भी पंद्रह पंद्रह नंबर के शिक्षण विधि से प्रश्न आते हैं। तो ये साथियों जो आपकी सीरीज में लेकर आया हूँ, ठीक है, वो काफ़ी महत्वपूर्ण है। ये आपका साथियों सेट नंबर दो है। इसके पहले सेट नंबर वन हमने कर लिया है, उसका लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में है अथवा आप प्ले लिस्ट से भी जाकर देख सकते हैं। तो चलिए आज की वीडियो का पहला प्रश्न साथियों आपके सीटेट परीक्षा के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण है। तो साथियों एक भी प्रश्न मिस मत करिएगा, केवल टॉप टेन क्वेश्चन लेकर इस सीरीज में हम आते हैं। तो चलिए देखते हैं पहला प्रश्न। सतीश सातवीं कक्षा का विद्यार्थी है, वह निबंध लिखते समय कुंजी या गाइड से रटी हुई भाषा का प्रयोग करता है। इसके कारणों में सबसे कमजोर कारण हो सकता है, ठीक है, इसके जो कारण है उनमें सबसे कमजोर कारण की बात कर रहा है। तो चलिए देखते हैं। देखिए साथियों, जो शिक्षण विधि के क्वेश्चन होते हैं उसका अगर आप साथियों उत्तर जो है बिना चारों ऑप्शन पढ़े अगर आप टिक करेंगे तो हंड्रेड परसेंट आपके साथियों प्रश्न गलत हो जाएंगे। ये साथियों मैं अपना एक्सपीरियंस बता रहा हूँ, ठीक है, क्योंकि मैंने भी सीटेट का एग्जाम दिया है और मेरे एक सौ दस नंबर थे, ठीक है, पंद्रह दिन की पढ़ाई में केवल। तो साथियों प्रत्येक जो ऑप्शन है उसको जरूर पढ़िए। चलिए देखते हैं। उसकी लिखित भाषा पर पकड़ नहीं है, ठीक है। दूसरा है उसमें विचार करने का सामर्थ्य नहीं है। क्या साथियों वह जो भाषा लिखता है बिना विचार के लिखता है? तो ये ऑप्शन तो आपका बिल्कुल गलत हो जाएगा, ठीक है। उसकी लिखित भाषा पर पकड़ नहीं, जो पहला ऑप्शन है ये भी अभी सही नहीं लग रहा है, ठीक है। पहले इस तरह से आप विचार करेंगे कि कौन सही लग रहा है, कौन एकदम गलत है, ठीक है। अगला देखते हैं, सृजनात्मक लेखन की शिक्षण पद्धति उचित नहीं है। सृजनात्मक मतलब क्रिएटिव, यानी कि नए नए शब्दों के विचार को समझ पाना, ठीक है, ये भी सही हो सकता है, लेकिन अभी हम इसको रखेंगे साइड में क्योंकि हमको चारों ऑप्शन में सबसे बेस्ट चुनना है। उसकी मौखिक भाषा बेहद कमजोर है, ठीक है। तो जो साथियों इसमें जो आपका सही होगा उत्तर ऑप्शन डी होगा, क्योंकि उसकी मौखिक भाषा यानी कि खुद से बोल पाना, खुद से बोल पाना, ठीक है, खुद से नए शब्दों को प्रकट कर पाना, उसकी जो कमजोर है इसलिए वह रटे हुए शब्दों का प्रयोग करता है। तो ऑप्शन डी आपका बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा, इसलिए बाकी तीनों ऑप्शन आपके गलत हो जाएंगे। तो इस तरह से साथियों आप चारों ऑप्शन पढ़ेंगे, इसके बाद ही उत्तर टिक करेंगे, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। उच्च प्राथमिक स्तर पर हिंदी भाषा शिक्षण का एक सर्वाधिक महत्वपूर्ण उद्देश्य है, ठीक है। उच्च प्राथमिक स्तर पर जो हिंदी भाषा शिक्षण है उसका सर्वाधिक महत्वपूर्ण उद्देश्य क्या है? चलिए पहला ऑप्शन देखते हैं। बच्चों में कहानियों को शब्दशः दोहराने की क्षमता का विकास करना, नहीं। क्या बच्चों में साथियों आप जो क्रिएटिव उनको नहीं बनाना चाहेंगे? ठीक है, यहाँ पर कह रहा है शब्दशः यानी कि जैसे कि जैसा लिखा है उसको दोहराने की क्षमता का विकास करना बिल्कुल गलत है, ठीक है। बच्चों को व्याकरण के नियमों को कंठस्थ करवाना, ऐसा जहां पर साथियों आपको कंठस्थ करवाने की बात आ जाए आप तुरंत उस ऑप्शन को गलत करवा देंगे, गलत कर देंगे, ठीक है। क्यों? क्योंकि साथियों हम रटने पर जोर नहीं देंगे, बच्चों को साथियों समझाएंगे, उसके तरीकों को समझाएंगे, उसके नियम को समझाने का प्रयास करेंगे। तो जहां पर आपको कंठस्थ करने रटवाने की बात आ जाए तुरंत गलत कर दीजिए उस ऑप्शन को, किसी भी क्वेश्चन में हो। अगला देखिए, बच्चों को पाठों के अंत में दिए गए उदाहरणों का अभ्यास करवाना, ठीक है, ये भी आपका गलत हो जाएगा। बच्चों में समझ के साथ पढ़ने और लिखने की क्षमता का विकास करना, ये सबसे बेस्ट ऑप्शन आपका है, ठीक है। देखिए जो बच्चों में समझ है उस समझ के साथ, यानी कि वो अपने समझ के विकसित करने के साथ साथ पढ़ने वाले लिखने की जो उनकी क्षमता है उसका विकास करना, तो सबसे बेस्ट ऑप्शन आपका ऑप्शन डी हो जाएगा, ठीक है। चलिए अब अगला प्रश्न देखते हैं। अगला हमारा प्रश्न है साथियों, भाषा सीखने में सबसे बड़ा बाधक तत्व तो हो सकता है, यानी कि जब आप भाषा सीखते हैं जैसे हिंदी भाषा, ठीक है, तो उसमें सबसे बड़ा बाधक तत्व यानी कि रुकावट वाला तत्व क्या हो सकता है। चलिए देखते हैं। पहला ऑप्शन भाषाई प्रयोग के अवसर, ठीक है, तो ये आपका जो बाधक नहीं है साथियों। जब आप भाषा प्रयोग के अवसर प्राप्त करेंगे तो आपका जो भाषा विकास है वो अत्यधिक मजबूत होगा, ठीक है, तो ये तो बाधक नहीं है। दूसरा है इकाई परीक्षण, इकाई परीक्षण भी नहीं है, आप जो है बच्चों के परीक्षण करेंगे तो ये भी आपका बाधक नहीं है, ठीक है। चलिए अगला देते हैं भाषा में आकलन। भाषा में आकलन साथियों ये बाधक तत्व हो सकता है, ठीक है। पाठ्यपुस्तक भी नहीं होगा क्योंकि पाठ्यपुस्तक से नए नए शब्दों का विकास होगा बच्चों का। तो ये साथियों जो भाषा सीखने में सबसे बड़ा बाधक तत्व हो सकता है वो क्या है, भाषा में आकलन, यानी कि भाषा में आकलन जब आप बच्चे का करेंगे बार बार तो ये साथियों आपका जो है गलत हो जाएगा, ठीक है। उनको आप अवसर नहीं देंगे, केवल आकलन करेंगे तो आपका ऑप्शन जो सी होगा वो बाधक तत्व हो जाएगा। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। भाषा शिक्षक में होना आवश्यक नहीं है, जो भा, भाषा के शिक्षक है, जैसे आप हिंदी भाषा बच्चों को सिखाते हैं तो उसमें आप में क्या होना आवश्यक नहीं है, ठीक है। व्याकरण का ज्ञान बिल्कुल होना आवश्यक है, आपको व्याकरण का ज्ञान नहीं होगा तो बच्चों का क्या सिखाएंगे। सुंदर लेख भी होना चाहिए, ठीक है। और विषय और मूल्यांकन विधियों का ज्ञान, विषय और मूल्यांकन विधियों का ज्ञान भी आपको होना चाहिए। तो जो रसायनों का ज्ञान है, रसायन यानी कि केमिकल्स का ज्ञान आपको होना जरूरी नहीं है, ठीक है। और पूछा क्या है, आवश्यक नहीं है, तो यही आवश्यक नहीं है, तो इसलिए आपका ऑप्शन सही हो जाएगा ऑप्शन डी, ठीक है। ये साथियों आपका विज्ञान जो पढ़ाते हैं उनको ऐसा ज्ञान होना चाहिए। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। गद्य शिक्षण में काठिन्य निवारण किया जा सकता है, तो गद्य शिक्षण में काठिन्य निवारण चित्र दिखाकर, बिल्कुल सही, बच्चों को चित्र दिखाएंगे तो उनका जो समस्या है दूर हो जाएगा। वस्तु को प्रत्यक्ष दिखाकर, ठीक है, अगर कोई वस्तु है और बच्चों को समझ में नहीं आ रहा है गद्य शिक्षण में, ठीक है, जैसे आप आम के बारे में बात कर रहे हैं या किसी मशीन के बारे में बात कर रहे हैं गद्य में, ठीक है, गद्य शिक्षण में, तो बच्चों के सामने अगर वह मशीन लाकर रख देंगे तो उनको अच्छे से समझ में आ जाएगा, ठीक है। तो आपका मॉडल दिखाकर उसका कोई मशीन का या जो भी आप बात कर रहे हैं जिस टॉपिक पर उसका एक मॉडल दिखा देंगे, ठीक है। तो तीनों विधियां अपनाकर आप जो है गद्य शिक्षण में कठिन काठिन्य को आप निवारण कर सकते हैं, तो इसलिए आपका ऑप्शन डी सही जाएगा, उपयुक्त सभी, ठीक है। अगला प्रश्न देखते हैं, प्राथमिक स्तर पर कविता शिक्षण उपयोगी नहीं होगा, ठीक है। प्राथमिक स्तर मतलब कक्षा एक से पाँच तक पर जो कविता शिक्षण उपयोगी नहीं होगा, ठीक है। चलिए देखते हैं, जिसे छात्र सरलता से समझ सकें, ठीक है, तो ये आपका उपयोगी होगा क्योंकि जिसे छात्र आसानी से समझेंगे वो छात्रों के लिए उपयोगी होगा। और यहाँ पूछा है नहीं होगा, ठीक है, इसलिए हमको निगेटिव ढूंढना है ऑप्शन। अगला ऑप्शन है, जो कविताएं छात्रों की सृजनशीलता को बढ़ाने वाली हों, क्रिएटिव क्रिएटिविटी को बढ़ाने वाली होंगी, तो ये छात्रों के हित में होगा साथियों, तो ये भी आपका ऑप्शन गलत नहीं है।
जो कविताएं अंतर्राष्ट्रीय वादों से संबंधित हो, ठीक है, तो यही आपका सही हो जाएगा क्योंकि ये निगेटिव है, ठीक है। क्योंकि साथियों जो कविताएं अंतर्राष्ट्रीय वादों से संबंधित हो, ऐसी साथियों प्राथमिक स्तर के बच्चों के लिए कोई उपयोगी नहीं है। मान लीजिए आप अंतर्राष्ट्रीय जो वादे किए जा रहे हैं एक दूसरे से कि हम जलवायु परिवर्तन पर काम करेंगे, ठीक है, तो ऐसे वादों पर जो कविताएं बनेंगी वो बच्चों को उससे क्या फ़ायदा, बच्चे उसमें क्या समझ पाएंगे। तो इसलिए जो ऑप्शन है आपका यही आपका जो है उपयोगी नहीं है बच्चों के लिए, ठीक है। और अगला ऑप्शन है जिसमें नीति, हास्य, वीरता, देशभक्ति जैसी भावनाएं हों, तो इससे साथियों जो है छात्र बहुत अच्छी तरीके से विकसित होंगे, उनमें साथियों वीरता की भावना उत्पन्न होगी, देशभक्ति की भावना उत्पन्न होगी। तो जो सबसे उपयोगी नहीं हो वो साथियों ऑप्शन आपका सी सही हो जाएगा, ठीक है। तो इस तरह से आपको साथियों चारों ऑप्शन पढ़ करके एक एक ऑप्शन को ध्यान से समझना है, इसके बाद ही उत्तर टिक करना है। चलिए अगला प्रश्न है, भाषा सिखाने का सही क्रम है। तो भाषा सिखाने का सही क्रम क्या है साथियों, चलिए देखते हैं। तो बोलना, श्रवण करना, पढ़ना, लिखना। तो पहले आप क्या करेंगे, ठीक है, पहले आप क्या कर रहे हैं, इसका साथियों जो सही विधि है उसका एक ट्रिक है सुबोपाली, सुबोपाली, इसको आप याद कर लीजिए, ठीक है। यानी कि पहले सुनना, फिर बोलना, फिर पढ़ना, फिर लिखना। तो यही हम ढूंढेंगे कि ऑप्शन में आपका कहाँ पर है, ठीक है। ट्रिक क्या है, सुबोपाली, इसको आप याद कर लीजिए, ठीक है, सुबोपाली, जिसको याद कर ले जाएंगे तो भूलेगा नहीं, नहीं तो आप कंफ्यूज हो जाएंगे। पहले हम सुनेंगे, पहले हम कान के माध्यम से सुनना करेंगे, सुनना जो है करेंगे। मतलब बच्चा अगर कोई साथियों भाषा सीख रहा है तो पहले वह जब एकदम बच्चा मान लीजिए अभी जल्द ही जल्द जो है नवजात बच्चा है, तो वो क्या करेगा, क्या तुरंत बोलना चालू कर देगा? नहीं, पहले वह आपकी बातों को साथियों क्या करेगा, सुन सुनेगा, श्रवण करेगा, ठीक है। फिर धीरे धीरे सुबह सुबह में फिर क्या वो, ठीक है, तो बोलना प्रारंभ करेगा, ठीक है। इसके बाद पाली में, ठीक है, फिर पढ़ना चालू करेगा और फिर लास्ट में क्या करेगा, लिखना लास्ट में चालू करेगा, ठीक है। तो इस तरह से आप इसको याद करने कर सकते हैं। पहले श्रवण करेगा, फिर बोलेगा, फिर पढ़ेगा, फिर लिखेगा, ठीक है। तो ऑप्शन भी आपका सही हो जाएगा। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। आठवीं कक्षा के बच्चों के भाषा आकलन के लिए आप किसे सबसे कम महत्वपूर्ण मानते हैं? सबसे कम महत्वपूर्ण की बात कर रहा है, तो चलिए देखते हैं। पहला ऑप्शन है किसी कहानी को नाटक में रूपांतरित करना। अगर कोई कहानी है उसको नाटक में रूपांतरित कर देते हैं तो इससे जो बच्चे अभिनय कैसा कर रहे हैं, इससे आप बच्चे का आकलन कर सकते हैं, उनकी भाषा का आकलन, ठीक है, तो आपका सही होगा। और यहाँ सबसे कम महत्वपूर्ण पूछा है, ठीक है, साहित्यिक समारोहों का आयोजन करना। मान लीजिए कोई साहित्यिक समारोह का आयोजन कर रहे हैं तो क्या उसमें आप बच्चे की भाषा का आकलन कर सकते हैं? नहीं कर सकते भाई। क्यों नहीं कर सकते आप, आप सोचेंगे, क्योंकि साथ ही वहाँ पर जो साहित्यिक सम्मेलन होगा उसमें काफ़ी अच्छी खासी अगर भीड़ होती है तो बच्चा डर सकता है, ठीक है, वह अपनी भाषा प्रस्तुत नहीं कर सकता वहाँ पर, ठीक है, निगेटिव फीलिंग उसके अंदर आप आने लगेगी। क्या जब आप कक्षा साथियों आप कक्षा दो तीन में पढ़ते थे तो भीड़ में जाकर आप कुछ बोल सकते थे खुले में, आपको डर लगने लगता था, ठीक है। तो ये साथियों सबसे बेकार ऑप्शन आपका ऑप्शन भी होगा, ठीक है। अगर अगला देखिए, लिखित परीक्षाओं का आयोजन करना। अब लिखित परीक्षा का आयोजन आप करेंगे तो बच्चा साथियों अपने मन में सोच करके अपने जो है विचार उत्पन्न करके निडर होकर के उत्तर लिख सकता है, तो ये भी आपका अच्छा ऑप्शन है। किसी विषय पर अपने विचार प्रकट करना, किसी विषय पर बच्चा अपना विचार प्रकट करेगा तो खुल कर कर सकता है। तो सबसे जो बेकार ऑप्शन है, कम महत्वपूर्ण है, वो आपका ऑप्शन बी हो जाएगा, ठीक है। तो आठवीं कक्षा के बच्चों में भाषा आकलन का जो सबसे बेकार और सबसे कम महत्वपूर्ण है वो आपका है साहित्यिक समारोहों का आयोजन करना, ठीक है। तो आपका ऑप्शन बी सही हो जाएगा, ठीक है, क्योंकि सबसे कम महत्वपूर्ण पूछा है। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। ऐसे ही आप बोर ना होइए साथियों, ऐसे ही आपको समझ करके उत्तर पर टिक लगाना होगा। अगर ऐसे आप जल्दबाजी करेंगे तो उत्तर आपका गलत हो जाएगा। अगला प्रश्न है, रूपा बड़े समूह के सामने अपनी बात कहते समय अटकती है, ठीक है। अभी ऊपर मैंने यही समझाया कि अगर आप बच्चे हैं, अभी कक्षा एक से आठ तक के हैं, तो आप साथियों किसी के सामने अपनी बात कहने में हिचकिचाएंगे, ठीक है। तो वही है कि रूपा अपने समूह के सामने अपनी बात कहने पर अटकती है, एक शिक्षक के रूप में आप उसकी सहायता कैसे करेंगे? चलिए देखते हैं पहला ऑप्शन, प्रारंभ में छोटे छोटे समूहों में बात करने के भरपूर अवसर देंगे। जहां पर साथियों आपको अवसर देने की बात आ जाए, वही साथियों आपका 90% वहीं पर आपका ऑप्शन वही सही हो जाता है, ठीक है। लेकिन साथियों साथियों हम सभी ऑप्शन पढ़ेंगे। अगला ऑप्शन पढ़ेंगे हम, उसे बार बार समझाएंगे कि बड़े समूह में किस तरह बोला जाता है। नहीं बार बार समझाएंगे तो बच्चे के अंदर हीन भावना उत्पन्न हो जाएंगी हो जाएगी कि मुझे कुछ आता ही नहीं। उसमें बलपूर्वक आत्मविश्वास उत्पन्न कराएंगे, बिल्कुल गलत। क्या उसको आप जबरदस्ती करेंगे, मार पीट कर उसको जबरदस्ती आत्मविश्वास नहीं उत्पन्न कराया जा सकता साथियों, ठीक है। उसे हमेशा बड़े समूह में बोल सामने बोलने के लिए कहेंगे, बिल्कुल नहीं, ठीक है। तो जो सबसे बेस्ट ऑप्शन है वो आपका अवसर देना है। तो प्रारंभ में छोटे छोटे समूहों में बात करने की, छोटे छोटे मान लीजिए दस बच्चे हैं, उसमें आप जो रूपा है उसको खड़ा करेंगे, आप कहेंगे कि आप कुछ बोलिए। इस तरह से जब वह धीरे धीरे बोलना सीख जाएगी तो आप बड़े जो समूह है उसमें आप जो है उसको अवसर दे सकते हैं। तो आपका सबसे बेस्ट ऑप्शन ऑप्शन ए हो जाएगा, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। तो कैसा साथियों आपको समझ में आ रहा है, मैं कैसा समझा पा रहा हूं, उम्मीद है बहुत ही अच्छे तरीके से समझ में आ रहा होगा। ये साथियों शिक्षण विधि के क्वेश्चन इसी तरह से आपको समझने होंगे, ठीक है। तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और प्ले लिस्ट से जाकर अन्य वीडियो जरूर देखिएगा। देखिए अगला प्रश्न है, भाषा शिक्षण के अंतर्गत वर्तनी संबंधित त्रुटियों का निवारण करना चाहिए। तो अगर भाषा शिक्षण है और उसमें वर्तनी संबंधी, मान लीजिए जैसे आपको कोई शब्द लिखा है कुर्सी, कुर्सी बच्चा नहीं लिख पा रहा है, कुर्सी लिख दे रहा है कुर्सी की जगह, ठीक है, इसके जगह आप कोई गलत शब्द लिखा है, ऐसी त्रुटियों को दूर करने के लिए क्या करना चाहिए, यही पूछ रहा है। तो चलिए पहला ऑप्शन देखते हैं, वर्तनी का शुद्ध उच्चारण एवं लेखन अभ्यास करवाकर, ठीक है। जहां पर साथियों अभ्यास करने की बात आ जाएगा, ऑप्शन में कोई भी क्वेश्चन हो, जहां पर अभ्यास करवाने की बात आ जाएगा वो आपका 90% ऑप्शन सही हो जाएगा। ये साथियों आपके निगेटिव और पॉजिटिव टैग वर्ड अगर आप पढ़े होंगे तो आप समझ रहे होंगे मैं क्या कहना चाहता हूं। अगर आप नहीं पढ़े हैं तो नीचे कमेंट करिएगा, मैं इस पर एक वीडियो स्पेशली बना दूंगा, ठीक है। तो जो पहला ऑप्शन है वो आपका 90% तो यही समझ सही हो गया, लेकिन अभी हम चारों ऑप्शन पढ़ेंगे, ठीक है।
अगला हमारा ऑप्शन है त्रुटियों का प्रकार गिनाकर। त्रुटियों का प्रकार प्रकार साथियों गिनाने से क्या फायदा? कोई फायदा नहीं होगा, ठीक है। क्या इससे बच्चे का त्रुटियों का निवारण हो जाएगा? नहीं। जैसे बच्चा कोई ऑप्शन गलत कर रहा है लिखने में, तो क्या आप कहेंगे कि तुम दस दस शब्द गलत लिखे हो? नहीं, इससे उसकी जो कमी है वो दूर नहीं होगी। अगला है वर्तनी के बारे में कुछ बातें बताकर, कुछ बातें बताने से कोई वर्तनी दूर नहीं होगी शुद्ध करने की। त्रुटियों की उपेक्षा करके, क्या आप बच्चे में उसकी कमी को बता करके बार बार उसको बताएंगे कि आप ये कमी कर रहे हो, तुम ये गलती कर रहे हो, ऐसा कहने से उसकी कमी दूर हो जाएगी? नहीं। तो तीनों ऑप्शन गलत। सबसे बेस्ट ऑप्शन आपका हो जाएगा वर्तनी व शुद्ध उच्चारण एवं लेखन जो उसका है उसको बार बार साथियों अभ्यास करवाएंगे ताकि वो जो है सही कर सके। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। उच्च प्राथमिक स्तर पर भाषा सीखने सिखाने, ठीक है, सीखने सिखाने की प्रक्रिया में डॉट डॉट की उपेक्षा बिल्कुल नहीं की जा सकती। किसकी उपेक्षा बिल्कुल नहीं की जा सकती सीखने सिखाने की प्रक्रिया में? चलिए देखते हैं। शिक्षक के शास्त्रीय ज्ञान की उपेक्षा, ठीक है, की जा सकती है, तो पहला ऑप्शन नहीं होगा। अगला ऑप्शन है साथियों बच्चों की भाषिक पृष्ठभूमि, यानी कि बच्चा अगर मान लीजिए कक्षा पाँच में पढ़ रहा है तो वह इसके पहले अपनी भाषा का कितना विकास कर चुका है, इस पर आप साथियों इसकी उपेक्षा आप नहीं कर सकते। हो सकता है उसका विकास साथियों बहुत कम हुआ हो, ठीक है, तो इस हिसाब से उसका आकलन आप करेंगे और सीखने सिखाने की प्रक्रिया जो है उसमें इसका उपयोग करेंगे कि बच्चा पहले बहुत कम सीखा है, अब उसकी साथियों यानी कि जो बच्चे की भाषिक पृष्ठभूमि है, पृष्ठभूमि मतलब बैकग्राउंड, ठीक है, तो बैकग्राउंड अगर आप उसका जानेंगे तो ही आप उसको अच्छे से सिखा पाएंगे, तो आपका ऑप्शन बी आपका सही हो जाएगा, ठीक है। उसकी सामाजिक श्रेणी की बात नहीं करेंगे कि वह किस जाति धर्म का है, ठीक है, इससे आपको कोई मतलब नहीं है। बच्चे के पाठ्य पुस्तकीय ज्ञान, ठीक है, जरूरी नहीं है कि बच्चा का अगर पाठ्य पुस्तक ज्ञान अच्छा है तो उसका जो भाषा कौशल है वो अच्छा है, ठीक है, तो सबसे बेस्ट ऑप्शन आपका है ऑप्शन बी। चलिए आगे बढ़ते हैं साथियों, उम्मीद है वीडियो आपको बहुत अच्छा लग रहा होगा। अगला प्रश्न है वर्णों के उस समूह को जिससे कोई निश्चित अर्थ निकलता हो। मान लीजिए कोई का ये वर्ण है, का क्या है, एक वर्ण है, अक्षर है, और माँ और ला हमने मिला दिया, क्या बन गया साथियों, कमल। अब कमल का एक अर्थ है, अगर मैं आपसे कह दूं कमल तो आप तुरंत समझ जाएंगे कि राष्ट्रीय पुष्प कमल की बात हो रही है, ठीक है। तो अर्थ निकलता हो क्या कहा जाता है, उसको क्या कहेंगे साथियों, शब्द कहते हैं, ठीक है। जैसे हमने का, माँ और ला को मिलाया, तीन वर्ण को मिला दिया और इसका एक अर्थ निकलने लगा, यानी कि कमल एक फूल है, तो ये क्या हो गया, एक शब्द बन गया, ठीक है। तो आपका ऑप्शन ये सही हो जाएगा। तो ये साथियों आपके रहे काफी महत्वपूर्ण प्रश्न, उम्मीद है आपको वीडियो बहुत अच्छा लगा होगा। इसी तरह के वीडियोस पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और इसका जो साथियों पीडीएफ है आपको टेलीग्राम चैनल पर दे दिया जाएगा, नीचे लिंक है, ज्वाइन कर लीजिए। अगली वीडियो में मुलाकात होगी, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, वंदे मातरम।